हेलो फ्रेंड्स, मैं शताब्दी और Shatabdi Daa Kitchen में मैं अपने सारे दोस्तों का स्वागत करती हूँ।
आज की डिश है matar paneer, जो घर में सभी को पसंद आती है। खासकर जो बच्चे होते हैं ना, इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आज मैंने ये इस वाली डिश को एकदम वेजिटेरियन बनाया है, ना लहसुन डाला है और ना प्याज डाला है। इसकी ग्रेवी इतनी टेस्टी बनी है कि आप एक बार इस डिश को बनाएँगे तो बार-बार बनाएँगे। जब भी आप matar paneer लाएँगे तो इसी डिश को बनाने की कोशिश करेंगे। तो अगर रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए चलते हैं शताब्दी। तो सबसे पहले देखिए पनीर है, यहाँ पर 250 ग्राम पनीर है। इसको मैं कटिंग करूंगी थोड़े बड़े-बड़े पीसेस में, बहुत ज़्यादा छोटे नहीं करना है। जो बड़े-बड़े पीसेस होते हैं तो इसको अगर हम बनाते हैं ना matar paneer, तो वो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसमें मैंने बहुत छोटी-छोटी टिप्स जो है आप लोगों के साथ शेयर की है। तो ये देखिए मैंने सारे पनीर काट लिए हैं। अब एक कढ़ाई में मैं थोड़ा सा वाइट ऑयल ले लेती हूँ, मतलब रिफाइंड ऑयल। इसी के साथ मैं एक चम्मच घी ले लूंगी। रिफाइंड ऑयल घी से जब आप पनीर को फ्राई करेंगे तो उसका टेस्ट जो है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और जैसे ही तेल और घी गर्म हो जाता है, इसमें मैंने जो पनीर काट के रखे थे वो ऐड कर देती हूँ। रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कमेंट्स जरूर कीजिएगा। तो इसको मैं फ्राई करूंगी थोड़ा रेड होने तक। रेड होने पर ही मतलब इसको मैं दूसरी तरफ भी रेड कर लूंगी। दोनों तरफ से अच्छे से रेड हो जाते हैं तो इनको मैं एक बाउल में उठाकर रख देती हूँ। एक आलू को मैंने छोटे-छोटे पीसेस में काट के रखा था, ये देखिए जैसे पनीर के पीसेस है ना उसी साइज में। और इसको भी मैं डालकर अच्छे से फ्राई कर लूंगी। थोड़ा सा इसका जो है कलर चेंज हो जाए और कच्चापन भी इसका दूर हो जाता है। इसको भी जैसे ही फ्राई हो जाएगा बाउल में उठाकर रखूंगी। यहाँ मैंने एक शिमला मिर्च जैसे मीडियम साइज का होता है ना उसको काटा है और इसको भी मैंने फ्राई किया है। इससे जो है ये डिश जो है ना टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी हो जाएगी। बच्चे जो है खाना नहीं चाहते हैं सब्जियां, तो मैंने इसमें इसको इसलिए ऐड करके आप लोगों के साथ शेयर किया है फ्रेंड्स। तो जैसे ये फ्राई हो जाता है इसको भी मैं प्लेट में उठाकर रख देती हूँ। अब उसी ऑयल में मैं डालूंगी एक तेज पत्ता, तीन इलायची, एक इंच मैंने दालचीनी ले ली है, उसको तोड़ के इसमें ऐड कर दिया है। जैसे ये फ्राई हो जाता है इसमें डालूंगी एक छोटा चम्मच हल्दी और एक छोटा चम्मच कश्मीरी मिर्च। इसको अच्छे से फ्राई करना है। क्या होता है ना, इसको पहले डालने से जो आपकी ग्रेवी बनेगी ना डिश की, वो बहुत सुपर हिट दिखती है। अगर दिखने में बहुत अच्छी होगी तो खाने में तो टेस्टी लगेगी लगेगी। यहाँ मैंने देखिए अदरक, जीरा और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। जीरा एक इंच लेना है और अदरक एक इंच लेना है, जीरा एक चम्मच भर के, और जो हरी मिर्च है मैंने तो दो डाली है, आप ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो इसको बहुत अच्छे से फ्राई करना है। देखिए तेल जो है सेपरेट होने लगा है। जितना आप मसाले को भूनेंगे ना, सब्जी का टेस्ट बहुत ज़्यादा आता है। ये देखिए कितना मस्त लग रहा है ना। बहुत अच्छे से मैंने इसको फ्राई कर लिया है ताकि तेल एकदम ऊपर ऊपर दिखने लगता है। इसमें मैंने दो टमाटर को पहले से ही पीस के रखा था, वो इसमें ऐड करती हूँ। अब ऐड करेंगे इसमें एक छोटा चम्मच नमक, जिससे टमाटर में टमाटर जो है अच्छे से मैश हो जाए और पूरे मसाले के साथ अच्छे से ये मिल जाए। अब टमाटर और मसाले को भी बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। ये एक वेजिटेरियन ऐसी रेसिपी है कि सबको पसंद आएगी। आपके यहाँ कोई मेहमान आ जाए तो इस रेसिपी को आप जरूर बनाइएगा, क्योंकि ये दिखने में बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी जो शाही पनीर होती है ना, वैसी ही दिखती है। अब जो छोटे-छोटे आलू मैंने अभी फ्राई करके रखे थे वो इसमें ऐड कर देती हूँ और इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लूंगी, ताकि क्या है कि मसाले का फ्लेवर भी आलू में आ जाए। जब भी हम मसाला को मसाले में सब्जियां डाल के इस तरह से फ्राई करते हैं थोड़ी देर, तो उसका टेस्ट बढ़ जाता है। इसमें ऐड करूंगी अब आधा कप मटर, क्योंकि matar paneer है तो थोड़ा ज़्यादा ही मटर यूज होता है, और ऐड कर दिया है शिमला मिर्च को। अब इन सबको अच्छे से मसाले के साथ फ्राई करना है। पाँच से छह मिनट तक इस तरह से मसाले के साथ करछी चलाते हुए फ्राई करना है। फ्रेंड्स, लाइक और कमेंट कर रहे हैं ना, लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। चाहे रेसिपी को आप बनाने के बाद फिर कमेंट करना चाहते हैं तो कीजिएगा। अब इसमें मैं ऐड करूंगी एक कप भर के पानी, ताकि जो आलू, शिमला मिर्च और मटर जो है इसमें थोड़ा डूब डूब जाए, और इससे क्या होता है कि ये अच्छे से सीज भी जाएगा। अगर आप थोड़ा और पानी डालना चाहते हैं, तरी ज़्यादा करना चाहते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। गैस का फ्लेम जो है मैंने थोड़ा सा कम कर दिया है और इसको ढक के पकाऊंगी। करीबन आठ दस मिनट बाद इसको देख लेती हूँ, एक बार चेक कर लेती हूँ। और चेक करने के बाद जो है मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा और सीजेगा। पाँच से छह काजू पीस लिया था जो इसमें मैं ऐड कर देती हूँ। इससे जो है इस डिश की जो टेस्ट है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और जो ग्रेवी है वो थोड़ी थिक हो जाती है। इसको अब ढक के पाँच से छह मिनट पका लेना है। ये देखिए पाँच से छह मिनट हो चुका है। अब हम देखिए ढक्कन खोला और रेसिपी एकदम बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी है। इसको शायद चाहे आप रोटी चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। अब इसमें मैं जो है पनीर को मिक्स कर दूंगी।
पनीर मिक्स करने के बाद बस थोड़ी ही देर इसको पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। गैस का फ्लेम जो है आप ज़्यादा भी रख सकते हैं इसमें और थोड़ा सा कम भी। ये वाली डिश जो है बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। इसको चाहे इनको टिफिन में दीजिए या घर में दीजिए, उनको बहुत पसंद आएगी। अब पनीर डालने के बाद इसको थोड़ी देर मतलब पाँच मिनट के लिए और पका लेना है। अब ढक्कन खोलिए, देखिए एकदम मटर पनीर बनके एकदम रेडी है। ओनियन भी नहीं डाला है और मैंने इसमें ना तो garlic डाला है। एक चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाल दिया। इससे आप जानिए कि कितना टेस्ट इसका जो है बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा और देखिएगा कि ये खाने में कितना टेस्टी लगता है। जो फ्रेंड्स आज मेरे चैनल में फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपके पास मेरी जो नई नई वीडियो है वो पहुंच सके। ये देखिए एकदम रेसिपी बनकर बिल्कुल रेडी है। मन कर रहा है ना कि खा लें, तो चलिए अब सर्व भी कर लेते हैं। तो जैसे ही मैंने इसको सर्व किया तो आप देख रहे हैं इसका कलर देखिए और देखिए ग्रेवी को देखिए। रोटी, चावल, पूरी, पराठा, चावल किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक और कमेंट्स कीजिएगा। और जो फ्रेंड्स आज मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हैं उनसे भी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें।